इंदे किGA किया कि स्यर्स वालिता हमने बीसिक बिलकुल epic बिलकुल सब्सक्राइब देखें के आगे हम देखेंगे call scenario यह है calls इसके बाद हमारा calls in advance रहेगा ठीक है न calls in area को generally मैं तीन पार्ट में बाट के खराता हूँ जिसको जो भी doubt है पूस्ते जाईएगा क्योंकि देखे ये 11th का chapter है तो मैं तो मैं इसको थोड़ा सा ना fast भी लेके चलूँ तो जो भी doubt होगा पूस्ते जाईएगा फटा फटा से इसमें पहला जो हम topic करेंगे when name एक तो simple करेंगा पहले करेंगे हम simple वाला point और मैं questions ना लिखके मैं chart बना दूआँ simple simple calls in area कैसे होगा उसके बाद हम करेंगे when name given कई बार नाम given होता है कि राम नहीं दे रहा है पैसे और एक बार आपका fail तो होता है जब आपका when name not given नाम दिया ही नहीं ठीक है एक बार जब नाम दिया ही नहीं simple वाले को देख लेते हैं यहीं करेंगे when name next page पे चले जाएंगे और name इसके call scene area पे interest का भी देखी लेंगे अभी example देखिए मान लो हमारा issue जो हमने किए that is हमने 10,000 share किए ठीक है और हमारा share है 10 रुपे का और इसके पैसे कुछ इस तरीके से मांगे गए दो रुपे पांच रुपे और तीन रुपे यहां पे Mr. Ram यह तो मैं इसको पीछे लेके चलता हूँ यहां पे Mr. Ram नाम लिख देते हैं राम जिसके पास 200 share थे फेल हो गया पैसे देने में फेल हो गया जनल एंट्री करता है क्यों क्यों समझ मैं क्या है हमारा 10,000 share है 10 रुपे का एक share है जिसके अंदर पहला application कितने का है 2 रुपे का allotment कितने का है 5 और 3 का final allotment के time पे एक वेक्की फेल होगी अराम जिसने कितने पैसे नहीं दिये 200 नहीं दिये तो जब 200 नहीं दिये तो ऐसे situation में क्या entry होगा वो देख लेते हैं entry देखते हैं और फटा-फट से पहले topic को हम करेंगे खता again मैं being नहीं लिखूँगा चलिए पहला bank account debit to share application है ना और क्योंकि 2 रुपे का share है और 10 अजार है तो 10K into में 2 that is 20,000 यहां कोई फरक नहीं पड़ेगा ठीक है ना देखते जाएगेगा यहां कोई फरक नहीं पड़ेगा अगली entry क्या होगा bank में बैसे आएगे तो bank account debit to share application यहां भी फरक नहीं पड़ेगा यानि जहां fail होगा ना वहीं फरक पड़ेगा और वह भी पता है कि इस टाइम पर अभी यह पता चल जाएगा आपको इसके बाद आगे देखते हैं share allotment to equity share cover अच्छा इसको हमने दो बार कर दिया इसको हमने दो बार कर दिया यहां जाएगा share application to equity share cover चलो ठीक है share allotment में कितने आएंगे अब 5 रुपे है तो 10,082 में 5 50 यहां भी कोई फरक नहीं पड़ा सर जहां पर भी जो fail होता है वहीं फरक पड़ता है लेकिन bank की entry में फरक पड़ेगा अब देखो मेरे bank में payment जो आना है मैं थोड़ा इतर कर लेता हूँ मेरे bank में जो payment आना है वो payment आना है यह अचार सजार बट यहां पर पैसे नहीं आए कितने 200 share के तो 200 multiply by 10 यानि 200 multiply by 5 यानि 1000 नहीं आए समझ यहां बात को 200 shareholder ने पैसे नहीं दिये तो 200 shareholder ने कितने पैसे नहीं दिये यह 5 रुपे के हिसाब से नहीं दिये तो यह नहीं 1000 नहीं आए मैं मांगता कितना था पूरे 50,000 तो 200 shareholder ने नहीं दिये 1000 तो bank में कितने आए तो यह आगे bank account debit 49 और यहां पर हम लिखेंगे calls या allotment area लिख देते है allotment पर fail है न तो यहां पर लिख देंगे allotment call scenario भी चलेगा allotment area कितने का fail हो गया सर्व 200 multiply 5 1000 और 2 share allotment यहां फरक दिखेगा आपको 50,000 ठीक है न बहुत सारे student ने इसको दूसरे तरीके से भी करते हैं इस entry को मैं वो भी करके दिखा देगा बहुत सारे student इस entry को दूसरे के यहां करना हूँ लेकिन हम ऐसे ही करेंगे और जो आपके कई बच्चों के mind में चल रहा होगा हमने तो ऐसे किया था तो यह गलत होगा क्या नहीं मैं उसको कर देता हूँ इसको और में लेके लेकिन हम जब भी पढ़ेंगे तो ऐसे पढ़ेंगे ठीक है और में एक और entry का क्या हो सकता है सिर्फ bank to share allotment और सीधा आप क्या करते है 49k और 49k ये भी ठीक है और ये भी ठीक है इसको आगे दीरे दीरे हम discuss करेंगे कि हम ये वाले क्यों prepare कर रहे है इसको क्यों नहीं कर रहे है ठीक है ये भी ठीक है और ये भी allotment की entry है अब किसकी entry आईगे सर फाइनल कॉल की तो अगें share final call to equity share capital तो बताइए share final call to equity share capital में कितने रुपे जाएगा सर यहाँ final call to equity share capital final call तीन रुपते का है तो 10,000 into में clear है अब फिर से bank में जब पैसा आएगा तो ये मान के चलिए ये continue fail आएगा तो 30,000 में से फिर fail हो जाएगा तो यही 200 share जो fail होगा अब इसको multiply इससे करना होगा यानि जहां का पैसा होगा वहां से multiply करना जब यहां fail था तो इससे यहां fail था इससे और जो एक जगा फेल हो जाता है अजंशन लेते हैं के वह to be continue आगे fail होगा जब तक question हमें ना दे कोई जानकारे इसके बारे में 600 रुपे तो यह आगे 29,400 अब क्या करेंगे अब करेंगे calls in area account debit ठीक है और यह आगे हमारा 600 to share final call अब पहले इसमें बता दीजे आप किसी बच्चे का doubt है तो ठीक और नहीं है तो हम अगले topic पे चले इसमें बता दीजे किसी student का doubt है तो जितना भी तक किया है हाँ अभी simple चल रहा है फिर given होगा तो हाँ name अब वहाँ पे दो failure करूँगा मैं अभी पता चल जाएगा सर्फ फूर्फ पे एंट्री कैसे करा फूर्फ एंट्री एक दो तीन चार इस फूर्थ एंट्री के आप बात कर रहे हो फूर्फ एंट्री आपका पूरे 50,000 रुपे मिलने थे जिसमें से उसने 200 शेर होल्डर है जो पैसे नहीं दे रहा तो इसका हमने calculation किया 200 गुणा में 5 रुपे ये है इससे multiply कर दिया तो 1000 नहीं दिये तो bank पे मेरे 49 आ गए area allotment रहा 1000 और share allotment 50 ये वाली entry और ये वाली entry सेम है चाहे आप ये करिए चाहे ये करिए मैं आपको प्रफेर करूँगा कि वीकॉम में आप ये करके चले आगे पता चलेगा इससे थोड़ा benefit मिल जाएगा Sir it is possible कि परसन ने allotment नहीं दिया और सीधा final दिया हो बिल्कुल possible होगा करेंगे question यहाँ fail हो जाएगा और final पर वो सारे पैसे दे जाएगा ये possible है ठीक है ना अजयान का उनको first से adjust करेंगे हाँ बिल्कुल first से भी adjust होगा वो 600 क्यों हुए 600 इसलिए हुए क्योंकि यह अब final पर जब fail होगा तो final का 3 रूपे है final का कितना है 3 और 200 share है multiply किया तो 600 हो गया call scenario हमारे लिए एक तरीके से personal account का काम करेगा आगे देखें इस वाले topic पर चले इस वाले पर अगर ये clear हो गया तो ये भी समझ में आएगा चले केस नंबर टू ठीके माल लिजीए example पहले वाले example को ही copy किया जाएगा तो ताकि आपको यहाँ difference पता था रहे तो बहुत किछ भी जोगे ने आप लिख लेगा जो issue है that is 10,000 और 10 रुपे का share है और 10 रुपे का share का वही रखते हैं तीन रुपे 5 रुपे 2 रुपे राम यहाँ पे fail हो गया 200 share में मोहन यहाँ fail हो गया 300 share में ठीक है यह इस तरीके से situation बन गया है अब हमने क्या करा दो दो shareholder failure कर दिये हैं आपको pass necessary general entry करना है बड़ा basic से चीज है चलिए आ जाएगे और यह सभी question मैं अपने example करा रहा हूँ आपको पहली entry पहली entry किया होगा बताओ bank account और bank account debit to share application कितने amount से होगा simple सी बात है सर 10,000 share है और 3 रुपे तो कितने से होगा 30,000 आप exam में ऐसे 30 के नहीं लिख सकते ठेक है आपको exam में पूरे 30,000 लिखने होंगे इसके बाद share application to equity share capital यह भी 30,000 पहले का being share application amount receive और दूसरे का share application amount transfer to equity share capital इसके बाद आ जाते हैं allotment पे allotment पे क्या होगा सर share allotment to equity share capital यह सारी चीज़े लिखना है debit मैं लिख नहीं रहा तो इसका मतलब यह नहीं के नहीं होगा लिखना है आपने exam में तो यह आ जाएगा हमारे कितने 10,000 share है और multiply by 5 यानि कितने आगे 50,000 ठेक है 50,000 अब यहां तो बढ़ा है अब क्या करेंगे bank में payment लेंगे तो bank में payment कितना आना है सर पचास अजार लेकिन उसमें से इस वेक्तिने पैसे नहीं दिये तो इसको इस से multiply करेंगे यानि एक हजार रुपे आपका आजाएगा नहीं आएगा that is यहां पर आजाएगा 49,000 allotment area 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 मतलब बाकी है account debit कितने आजाएगे यहां पर 1,000 और 2 आजाएगा हमारा share allotment जो आजाएगा पूरे 50,000 अब देखिए first call पर जब जाएगे मांगेंगे पूरे से share first call इसको final भी लिख सकते हो two equity share capital हमेशा area का जो impact आता है न वो पता है कहां आता है bank के time पर तो मांगेंगे अब भी पूरे से 10,000 into में two यानि आपका two है यानि आपका आगया इसके बाद आगे देखा जाए तो अब bank में payment लेने जाएंगे तो अब दो वेक्ति के पैसे नहीं आएंगे total कितने आने थे हमारे 20,000 लेकिन एक तो यह वाला वेक्ति to be continue यहां fail होगा जाके जो कि 200 into में दो रुपे नहीं देगा 200 into में दो और एक प्लस 300 into में दो यह भी नहीं देगा 300 into में दो तो यहां पर आप अगर ध्यान से देखो तो फिर से अगेन मेरे पास 1000 नहीं आए जो कि आ जाएगा हमारा कितने 19,000 मैं फिर से clear कर दूँ इसको थोड़ा 6 से जगे है हमारे पास देखो 20,000 लेने थे तो एक विक्ति ने पैसे नहीं दिये कितने नहीं दिये 200 वाला failure हो गया 200 into में 2 रुपे एक तो यह failure हो गया एक विक्ति ने और पैसे नहीं दिये कितने 300 शेयर था और into में 2 तो कितने हो गई यह 600 तो जब हमने solve किया तो यह 1000 आ गया अब यहां लिखेंगे call scenario कि तो call scenario में क्या आएगा call scenario में आएगा हमारा कैसे 1000 बड़ी सिंपल सी बात है 200 into में 2 प्लस में 300 into में 2 तो यह आ जाएगा हमारा 1000 तो शेयर क्या है शेयर फॉस्ट कॉल यह आगे पूरे 20 यह था हमारा कैस नमबर 2 किसी स्टूडेंट को इसमें डाउट है तो बताईए किसी स्टूडेंट को इसमें डाउट फिर अगले के इस पर चले अभी आएंगे ना किसी को डाउट है बताईए यहां पर अगले पेज पर आ जाते है सर परसन अलग है तो दोनों का अकाउंट अलग अलग नहीं खुलेगा नहीं ऐसा नहीं है अभी आप देखते जाएंगे बस मेरा परपस क्या है आप थोड़ा सा गलट डारिक्शन में जा रहे हैं देखिए अब मैं थोड़े से कुश्चन में बदलाब कर रहा हूँ मैं कुश्चन तो यहीं लूँगा थोड़ा जल्दी होताएगा बस समझने की दिक्कत है चलिए आपके सामने सेम कुश्चन रखा जा रहा है और बस मैं कुश्चन में क्या बदलाब करने जा रहा हूँ यह ध्यान देजे मैं लिख देता हूँ पूरा यहाँ पर मैं लिखने जा रहा हूँ all money receive accept 200 share ठीक है यहाँ पर लिखने जा रहा हूँ all money receive accept 300 share यह लिख दिया थोड़ा और मैं इसको neat and clean बता दू क्या कहना चाह रहा है कहना चाह रहा है यहाँ 200 share के पैसे नहीं आए और यहाँ पर 300 share के पैसे नहीं आए कहना यह चाह रहा है थोड़ा उसी को explain कर दिया हम इस सारी entry को delete करके दुवारा करेंगे format बस मैं use करने वाला हूं इसका और पहली दो entry में अगर आपको पता हो तो कोई फ़राख तो मैं पहली दो entry नहीं कर रहा समझे बात पहली दो entry तो यहीं रहे कि तीसरी entry पहले यह बताईए पहली दोनों entry में किसी को तो कोई छेड़ खानी नहीं करने तीसरी entry में 200 वेक्ति फिलियर है तो share allotment की entry होनी चाहिए तो share allotment में क्या होगा share allotment to equity share capital कितने आगे यहां पर आजाएगा दस अजार इंटू में आच यानि वही चीज़े रहने वाली है पचास अजार आप एक बार register में चेक भी करेंगे मतलब जब compare करेंगे तो पता चल जाएगा अब यहां पर जब बैंक में पैसा receive होगा bank account debit तो मिलने थे 50,000 जिसमें कितने पैसे नहीं मिलेंगे minus 200 इंटू में 5 रुपे नहीं मिलेंगे अभी तक सीखते हैं 49 और यहां पर आजाएगा allotment area area कितने आजाएगे एक हजार to share allotment that is 50,000 ठीक है अब आजाते हैं first call पे सारा कहानी यहीं पे है first call पे share first call अब भी मांगेंगे सभी से to equity share capital that is हमारे पास 10,000 share है इंटू में 2 यानि कितने आगे 20,000 ठीक है अब जब bank में पैसे लेने आएंगे तो कितने share के पैसे नहीं आएंगे 10,000 यानि 20,000 तो था ही हमारा ठीक है कितने रुपे नहीं आएंगे देखो 20,000 था अब यहां पे 300 इंटू में दो नहीं आएंगे यानि 600 तो पैसे कितना है कि 19,000 चार सो आप बातों को समझेएगा इसका मतलब नाम तो है नहीं तो इसका कहने का मतलब है कि भाईया यहां पे जो यह 300 फेलियर है यह टोटल है टोटल का मतलब 200 तो पुराने वाला होगा ही होगा और नए वाला 100 होगा इससे यहां पी यह सेंस निकलेगा जबकि पिछले आले कोश्चंस में क्यूंकि नाम अलग था तो राम तो आगे 200 फेल गया ही और यहां पे मोहन एक नया वेक्ती है उसके होगे तो इसलिए यहां पे क्या माना गय इसलिए था जबकि इसमें ऐसा नहीं है जब नाम नहीं हो तो इसको एससे सॉल्व करना पड़ेगा आपको तो यहां पे आ जाएगा कॉल्स इन एरियर 600 और टू शेयर को फाइनल कॉल first call लिखतो final call लिखतो 20,000 हारा कि first लिखा है उपर तो यहां first गहाना चाहिए first call यह हो गया बताई है कोई so नहीं हो रहा sir यह class off हो गया है यह class off हो गया allotment के area के जगा call scenario बिलकुल लिख सकते है बचे क्या करा है मुझे तो दिख रहा है सब कुछ यहां पर मुझे तो clear है सारी चीजे फिर से बताई यह clear है मुझे तो सब कुछ clear दिख रहा है first class तीन questions करें मैंने इसमें तीनों में difference पता चलाई simple देखो area का तो basics है अब नाम और बिना नाम का आपको यहां पर पता होना अची है कि कैसे कैसे करेंगे इसकी PDF फाइल भी मिल जाएगी लेकिन हम इससे आगे भी बढ़ेंगे अबी तीक है यहां तक clear है और यहां पर नाम नहीं कीवन है 300 तब वो जुड़ेगा वो आगे continue जाएगा अलग से fail है बिलकुर यहां पर कह सकता है all money received except ram and other का तो फिर नहीं होगा सर लास्ट एंट्री दुबारा बता दे लास्ट एंट्री में मैं क्या बता रहा था कि यहां पर 200 फेलियर था और यहां पर 300 फेलियर था इसलिए यहां पर देखो सिर्फ और सिर्फ मैंने 300 को ही failure किया इसकी detail एंट्री चानना चाहते हो 300 कैसे आए तो 200 इंट्री में 2 एक तो पुराने वाला और plus 100 इंट्री में 2 एक नए वाला जो की एक call scenario आ गया ठीक है तर दो मिन्ट के बाद अलग दो मिन्ट के बाद आगे बढ़ाना नोट कर रहा हूं अरे नोट के लिए आपको PDF मिल जाएगा चिंता मत कर रहा हूं झाल झालग जाओ झाल्ड़ो संग्ट है